जाहिन दोस्तो जय जय किसान हमें राहुल जवान और हमें इसन बल्या में मैं आपको बड़ी बेसिक सी चीज बताना चाहता हूं जो किसान कई बार गलती कर देते हैं नितेश की जो है लेवर ने भी घड़बर कर दी घड़बर यह हुई यदि आप इस तरीके दे पोधे की मुंड़ी काड़ देते हैं तो इसको बोलते हैं पोधे का सड़ना अब यह सड़ेगा सड़ के रिवर्स होगा और नीचे जो होल बनेगा वो चोड़ा बनेगा और उस बड़ी मुश्किल से हैं रिवर्स में 80% इसको खूद को सर्वाइब करने में सड़न को डिकंपोज करने में सड़न आने में यह सब चीज में मता एनर्जी वेस्ट जाएगी इसकी ठीक है अब अगर इसकी मुंडी छोड़ देते और दो पत्ते इसके रख देते तो यह कु जिससे इसको भी नुक्सान है इसके बच्चे को भी नुक्सान है अगर किसी बच्चे के बाप को मर रही है प्रकर्तिक अगर उसको मौत दी जाए उसकी सेवा की जाए तो वो अपने पास जो है वो सब बच्चे को देखे जाएगा अगर वो बच्चा उसको मडर कर दे या उसके जो चोट लगी हुई है वो अपनी चोट को ठीक करने में लगाएगा यह पोदा आखिर तक कोशिज करेगा खुद को जिद्दा रखने की यह प्रकृति का नियम है बट जब आपने इसको दो पत्ते छोड़ देते तो इसको नेचर सा सिंगना लाता कि भाई तुमारा क बच्चे को और एक समय आएगा जब यह नहीं पत्ति आने सकती पुरानी पत्ता जादा दिन चलती नहीं तो यह पत्तियां धीर धीर अपना क्लॉरोफिल रिवर्स करना सो कर देंगी और यह पूरा इसके एनर्जी रिवर्स होकर के यह बच्चा खिंच लेगा पूरी तो अगले साल पर्टीगेशन 50% से ज्यादा 70% के लगवग यह बच्चे को यह देगा तुम तुमने केवल 30% देना है वह 30% भी तुम सर्चों की खली नॉर्मल चीजें इस तरीके से दे सकते हो कि कहां पैसा लग रहा है खेती करने में तुमारी विवकूफियों के कारण पैसा लगता है अब इसको काटोगे तो यह रिवर्स होगा यह कुछ नहीं देगा आप तुम्हें अलग से बोरी लाकर डालनी पड़ेगी फिर काओगे खर्चा जादे आ गया तो सिर्फ एक ट् कर तो अच्छी बात है नहीं करोगे तुम्हारी स्रद्धा जाहिन